मद्यप्रदेश की लाकों मजदूर जो विभिन प्रदेशों में कारे कर रहे थे पिछले डेड़ महिने से भटक रहे थे मद्यप्रदेश वापस आने अपने घाउं में, अपने जिलों में वापस जाने के लिए खाने का पोई प्रबन नहीं था और बड़ी दुख की बात है कि ना तो केज सरकार ने ना राज्य सरकार ने इसका कोई निन्ने किया, उनको कोई साधन उप्रप करा है या उनकी कोई साहिता राशी करी कॉंग्रेस अध्यक सोनिया गांदी जी ने जो फैसला किया है कि हर कॉंग्रेस पार्टी इनके पूरा किराया देगी, ट्रेन का किराया हुए, बस का किराया हुए, कॉंग्रेस पार्टी भड़ेगी ताकि हमारे मज़दूर जो अपना दाउन सोड के तलाश में गई थे अपने जीवन को मदबूत लखने के लिए आज उनके लिए कुछ राहत मिले हम स्वागत करते हैं सोनिया गांदी जी के इस नियने का और हम मद्रिदेश कॉंग्रेस कमिटी की ओर से पूरा उनको इसकी र प्रवासी मज़दूरों को उनके घरों तक जाने का किराया कांग्रेस पार्टी देगी उत्तर प्रदेश कंग्रेस कमेटी हर तरह से मजदूरों के मदद करने के लिए प्रतिबद हैं हमारे प्रदेश में जहांके भी मजदूर फसे हुए हैं उनको उनके प्रदेशों तक छोड़ने की विवस्ता कांग्रेस करेगी आप सभी को यह सूचना होगी कि मजदूरों से इस विपदा की स्थिति में भी किराया लिया जा रहा है वह भी जो पहले का किराया था उससे ज्यादा लिया जा रहा है इस स्थिति में कांग्रेस पार्टी का फर्च बनता है कि हम आ कार से यह भी अपील करेंगे कि उत्तर प्रदेश से अन्य प्रदेशों के लिए रेलवे यात्रा शुरू की जाए ताकि हम पूरी तरह अपने पास से वह खर्चा वहन करके उन मजदूरों को उनके प्रदेशों तक भेजने की प्रवस्ता सुनेश्चित कर सके